Hello everyone, good evening to all of you. कैसे हैं आप लोग? आवाज़ आ रही है क्या मेरी? एक बार थोड़ा सा आप एक्नॉलेज कर दीजिए। चलिए ठीक है। So good evening to all of you. जब भी आप UPSC की तैयारी करते हैं, यहाँ वहाँ बहुत सारी स्ट्रैटेजीज देखी, हर किसी टॉपर का Geography में एक रिकमेंडेशन होता है Geography की एनसीईआरटीज। अब ये आग, अगला स्टेप देखोगे तो वो कहेंगे कि ऐसे पढ़ो, बट आपको सबको सच्चाई पता है कि Geography को बिना विजुअलाइज किए बहुत दिक्कत होती है। अब सिक्स टू ट्वेल्थ की एनसीईआरटी जब पढ़ना शुरू करते हैं आप, तो सिक्स्थ की पढ़ी आपने, ठीक है पढ़ लिया, सेवन्थ पढ़ी, एट्थ पढ़ी, भूल गए, सिक्स्थ भूल गए, फिर वो रॉक दोबारा दिखेगा एट्थ में, फिर टेंथ में दिखेगा, फिर कोई ट्वेल्थ में दिख रहा है क्या, इलेवेंथ में दिख रहा है क्या, तो सब टूटा फूटा हुआ है। एनसीईआरटी पढ़ना गलत नहीं है, ज़रूरी है, बट जो सही तरीका है एक्चुअल में, जब आपको पता है कि जो चीज़ मुझे सेवन्थ में पढ़नी है, फिर नाइन्थ में पढ़नी है, फिर इलेवेंथ में पढ़नी है, नो डाउट लेवल बढ़ता जाएगा, स्कूल के हिसाब से तो सही है ये, बट जब मैं तैयारी कर रहा हूँ, समय लिमिटेड है, तो क्यों ना मैं एक टॉपिक उठाऊं, सारी एनसीईआरटी जहां जहां है सब कुछ पढ़ लूं। इस वाली सीरीज का मेन मकसद यही है। टॉपिक वाइज मैं चीजें कराऊंगा। आइडियली इलेवेंथ क्लास के एनसीईआरटी को सामने रखेंगे हम, इसमें भी काम की चीजें मैं पढ़ाऊंगा। अब चैप्टर जो है हम हमारे हिसाब से शुरू करेंगे, लेकिन ये बात है कि कंप्लीट सारे कराऊंगा। इलेवेंथ हम लोगों का मेन रहेगा। इलेवेंथ में जैसे मान लो आज अर्थ इंटीरियर पढ़ रहे हैं, तो अर्थ इंटीरियर इलेवेंथ के अलावा सिक्स्थ में क्या मेंशन किया है, सेवन्थ में कुछ मेंशन किया है क्या, या सेवन्थ में कुछ मेंशन किया है तो नाइन्थ में कुछ मेंशन किया है, या एट्थ में, कहीं भी, वो हम लोग आपको मैं प्रॉपर आपको बताऊंगा। पहला वीडियो है तो थोड़ा इंट्रोडक्टरी पार्ट में हो सकता है आपको चीज़ें मैं बताने में एक दो मिनट लग जाएं। दोनों मीडियम में मैंने प्रयास किया है। दूसरी बात, एक चीज़ और हो सकती है कि ये एनसीईआरटी कक्षा ग्यारहवीं की आपको दिखाई दे रही होगी। physical geography से हम पहले शुरू करेंगे। दो एनसीईआरटीज हैं ग्यारहवीं में, एक फिजिकल की है और एक आपको ये भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत जो हम कहते हैं, और एक भारत का आप पर्य, भौतिक पर्यावरण वाली है, वो इसके बाद होगी शुरू। अब जब भी आप ओपन करेंगे तो आपको ये इस तरह से स्क्रीनशॉट्स मैं दूंगा, बट नो डाउट मुझे मालूम है, समझ में आ रहा है कि आपको शायद ये इतना क्लियरली दिखेगा ही नहीं, बट ये आपकी संतुष्टि के लिए लगाया हुआ है मैंने कि मैं ये वाला पैराग्राफ समझाऊंगा। मैं पैराग्राफ वाइज काम की चीज जो होगी वो यहाँ समझा दूंगा, बट आपके सामने कह रहे नहीं सर पढ़ा रहे हैं, वो बहुत जरूरी है, क्योंकि आत्मसंतुष्टि नहीं होगी तो आपका क्लास में मन ही नहीं लगेगा। हिंदी मीडियम आपके लिए शब्दावलियां वहीं से मैं निकाल के आपको बता दूंगा।
दूसरी बात, सारी चीजें बताऊंगा। ये इलेवेंथ की एनसीईआरटी जहां जरूरत पड़ेगी बेस्ट डायग्राम्स की, वो अपने हिसाब से अपन बेस्ट डायग्राम लगाएंगे। टॉपिक पढ़ने के बाद आप ये टॉपिक पुरानी एनसीईआरटीज में कहाँ दिया हुआ है वो भी मैं आपको बताऊंगा, स्ट्रक्चर ऑफ पूरा प्रॉपर समझाऊंगा। ये सारी स्लाइड आज ही की है, मान के चलना। फिर ये इस एनसीईआरटी में कहाँ दिया हुआ है, क्या टॉपिक दिया है, कितना उतना जो आज हम पढ़ेंगे उससे रिलेटेड है। फिर उसके बाद में उसी का हिंदी, उसके बाद फिर से आप आगे की एनसीईआरटी में जाओगे तो फिर ये कहाँ पर क्या चीज़ दी हुई है वो चीज़। तो कहने का मतलब सारी जो छोटी भी एनसीईआरटीज हैं, कम कक्षा वाली, सातवीं वाली भी जो है, तो सब मैं सब चीज़ें आपको बता दूंगा। आई बात समझ में? ठीक है। तो आप कह रहे थे एनसीईआरटी, तो मैं थोड़ा समय इसी नहीं सब चीज़ों में ले रहा था कि इसमें आपको पूरे टॉपिक वाइज क्लैरिटी मिलेगी, सारे एनसीईआरटीज का एक समावेश मिलेगा। अब वो पैटर्न गया, वो टाइम गया कि चलो ठीक है एक एक पढ़ रहा हूँ, मत करो समय ख़राब। मतलब ये एक बार आप कर लेना तो आप एनसीईआरटी का जो टॉपिक है आपका कम से कम ठीक हो जाएगा। ठीक है। शाम को यदि सब लाइव की आपकी स्थिति है कि भाई लाइव हम देखेंगे तो चलो ठीक है लाइव क्लास में लूँगा, लेकिन आप यदि आना कम हुए तो फिर ठीक है मैं भी बंद कर दूंगा। मैं आपको बार बार कहता हूँ आप ही लोग से मिलती है मुझे एनर्जी। ये कमेंट सेक्शन पे आपको Telegram Channel भी है, ज्वाइन कर लेना, सारी जानकारी वहाँ मिलेगी। सब्सक्राइब करते ही रहते हो आप तो फिर से कर देना एक बार और, किसी और से करा लेना, टेंशन नहीं लो। नहीं तो बोले एक बार करने के बाद मैं तो सब्सक्राइब से सब्सक्रिप्शन सब्सक्राइब जो है मेरा हट गया। देखो let's start with the topic. Earth interior से हम लोग सबसे पहले शुरू करेंगे। कक्षा ग्यारहवीं के एनसीईआरटी में ये आपको चैप्टर नंबर थ्री मिलेगा। टॉपिक वाइज मैं पढ़ा रहा हूं, मैं फिर कह रहा हूं मैं आपको टॉपिक वाइज पढ़ाऊंगा और काम की चीजें कवर कराऊंगा। अब इसमें कुछ बच्चे कहेंगे पहला और दूसरे चैप्टर को क्या करोगे, भले ही वो पहले और दूसरे चैप्टर चैप्टर में दिया हुआ हो, लेकिन इस बात को ध्यान रखना वो चैप्टर भी आपको तभी समझ आएगा जब आप एक्चुअल में पूरी Geography समझ चुके होंगे। सो, इस बात पे भरोसा रखना कि उनको समझने के लिए हमें पहले बेसिक ही आगे के चैप्टर समझने होंगे, वो मैं जब ज़रूरत पड़ेगी तो उनको इंक्लूड कर दूंगा। ठीक है, आई बात समझ में? टॉपिक वाइज है और सारी NCERT सिक्स टू ट्वेल्थ इसमें जितनी भी जहां जहां जरूरत पड़ेगी वो मैं बता दूंगा। सबसे पहले जब आप, अच्छा एक चीज और यार ये इन्फॉर्मेशन दे दूं मैं, जो लर्नर सब्सक्रिप्शन लेना चाह रहे हैं, ये भैया पंद्रह जुलाई आखिरी तारीख है। अनअकैडमी का प्राइस बढ़ने वाला है, पचास परसेंट डिस्काउंट ले सकते हैं। कोड मेरा सबको पता है, मेरा पढ़ाना आपको समझ आता है, जब भी आप सब्सक्रिप्शन लो S G Y T one zero. और जो लर्नर्स एक साल जिनके पास तैयारी का समय है, जो प्रॉपर कंप्लीट तैयारी करना चाह रहे हैं पूरा सीक्वेंस में कोर्सेज के साथ, no doubt one of the best platform, जहां पर आप ये नहीं कभी सोचेंगे कि जो है मैं ये नहीं पढ़ पाया, सब कुछ सीखने को मिलेगा। सबसे पहले अर्थ के इंटीरियर की जब बात होती है कक्षा ग्यारहवीं में, तो सुनना, शांति से सुनना, हर चीज लिखी हुई है आपकी एनसीईआरटी में। एक बार समझ गए ना तो रीडिंग में आपको दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तो सुनना मेरी बात को एक एक को।
अर्थ का इंटीरियर, सीधी सी कहानी आज खुद सोचिए आप कि आज आपको हर चीज जो जमीन पे दिखाई देती है, लाइक माउंटेन्स दिखे, ठीक है, या कोई प्लेट्यू पठार दिख गया। माउंटेन और प्लेट्यू का मतलब समझ लेना कोई एक ऊंची चीज, ठीक है, और प्लेट्यू उसी से थोड़े छोटे हाइट के होते हैं। जब भी इनको आप देखोगे तो आपको चीजें दिखाई देंगी कि इसका बेसिक एलिमेंट क्या है, रॉक, चट्टान से बना हुआ है। कोई भी आप देख लो, मैं कहूँ कि चलो दो किलोमीटर चल दो, तो आप कहोगे सर मैं तो चट्टान पे ही चल रहा हूं। तो वो जो रॉक है वो किससे बना? तो बोले सर वो लावा से बना। लावा कहां से आया? तो बोले सर पृथ्वी के अंदर से आया। कभी ऐसा देखा कि बादलों से बारिश हो रही थी, दुनिया की नजरों में बारिश थी, वो पानी के रूप में, मेरे रूप में तो लावा था। लावा को नहीं देखा आपने ऊपर से कभी आते हुए, वो कहां से आ रहा है? वो अर्थ के इंटीरियर से निकल रहा है। समझ में आई मेरी बात? तो अर्थ के इंटीरियर से लावा निकला, लावा बाहर आया, ठंडा हुआ, बाहर के एटमॉस्फेयर में ठंडा हो गया, रॉक बन गया। फिर आपको ये पर्वत दिखाई दिए, कुछ ये दिखाई दिया। सच्चाई क्या है कि हर चीज पृथ्वी के अंदर से कनेक्टेड है। इसलिए सबसे पहले कुछ भी Geography में पढ़ने से पहले चैप्टर ये बताया जाता है कि आपको अर्थ का इंटीरियर पता होना चाहिए। अब चूंकि एनसीईआरटी को जब आप शुरू करोगे तो एनसीईआरटी में इसने ये कहा है कि जब आप स्टार्टिंग वाला जब पैराग्राफ देखोगे, अभी नहीं भी दिखे ना कोई दिक्कत नहीं, आप मेरी बातों को बस सुनना। पहला पैराग्राफ में वो ये कहता है कि यार आप खुद सोचिए कि जब पृथ्वी को देखते हो तो आपको एक चारों तरफ ठोस अवस्था दिखाई देती है, ठोस अवस्था, कठोर अवस्था, ठीक है, ठोस अवस्था। अब कठोर अवस्था या ठोस अवस्था जो है वो क्यों आई? तो आपको मालूम है रॉक से आई, चट्टानों से आई। तो चारों तरफ जो ठोस अवस्था है, जो रॉक की स्थिति है, जो चट्टानों से चीजें बनी हुई है, उसको वो क्या कह रहा है? लिथोस्फीयर बोल रहा है। तो उसको क्या बोल रहा है वो? लिथोस्फीयर। यहां शुरुआत में ही एक वर्ड आपको देखने को मिलेगा, the keyword is thick cover of rocks, thick cover of rocks. उसको वो क्या कह रहा है? लिथोस्फीयर। हिंदी में कह रहा है वो कि आप जब भी आप देखेंगे तो एक ठोस गेंद की तरह है, या आप कह सकते हो कि एक मोटी परत, चट्टानों की एक मोटी परत, रॉक्स की एक मोटी परत। उसको उसने कितना सिंपल वर्ड में एनसीईआरटी बता रहा है कि तू कहां परेशान हो रहा है भैया, पृथ्वी को देख, कठोर चट्टान देख, और वो कठोर चट्टान जो है या कठोर एक परत है किसकी? रॉक्स की, वही वाला रॉक्स जिसमें पैर लग जाता तो खून निकल आता था पैरों का, वही वाला अब फील आएगा आपको। वो चारों तरफ लगी हुई है, स्फीयर में है, लगा है, हर जगह आपको रॉक दिखेगा, पानी के अंदर भी जाओगे तो रॉक दिखेगा, इसलिए स्फीयर वर्ड यूज हो गया। तो इन चीज को आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है। अरे बेटा कॉपी पेस्ट यहां मत करो कि रोज लोगे कि कल लोगे कि परसों, यहां ध्यान दो, ये फिर ध्यान हटेगा, फिर यहां कॉपी पेस्ट करेगा। क्लास एंड कर दूं उसके बाद कमेंट करके जाना, बताना कि कैसा लगा वीडियो। अभी मत कुछ परेशान हो, सुनो बस यहाँ पे। वो मैं कहता हूं ना कि वो once in a life time opportunity है, सही बता रहा हूं मैं। सबसे पहले एनसीईआरटीज मैंने सबसे पहले कहाँ पढ़ाई थी, तो अनअकैडमी पर वो जो पहले रिकॉर्डेड वीडियोस हुआ करते थे, आपको याद होगा, तो वहां पर मैंने शुरू किया था। अब उसके बाद अब शुरू किए, इसलिए मैं कह रहा हूँ आज से चार साल पहले पढ़ाई थी मैंने, तो बार बार मौके नहीं आते, ठीक से एक बार समझ लेना, ठीक है। तो पढ़ो इसको। तो वो पहली स्टार्टिंग वाली लाइन में बस ये कह रहा है कि सर जी ये ऊपर वाला जो आप कठोर चट्टान देखते हो उसको हम लोग लिथोस्फीयर कह रहे हैं। ठीक है भैया, मान लिया। अब दूसरी बात, इस लिथोस्फीयर में या इस रॉक वाले में, अच्छा मान लो ये नहीं भी आ रहा समझ में आपको, तो आपको ये समझ आ रही है बात, ये जो कठोर हिस्सा है पृथ्वी का, ये तो अंदर नहीं जाना, ये बाहर का, तो ये चारों तरफ इसको रॉक कह रहा है। मान लो ये भी नहीं समझ आया आपको, एक डायग्राम और है मेरे पास शुरुआत में, ये देखो, ये दिख रहा है आपको, ये ऊपर वाला रॉक, ये ये अंदर तो पिघला है सब पृथ्वी का, ये ऊपर वाला ये जो रॉक है इसको हम लोग लिथोस्फीयर कह रहे हैं। ठीक है, पृथ्वी का ये जो ऊपर वाला हिस्सा है इसको लिथोस्फीयर कह रहे हैं। तो लिथोस्फीयर शब्द को याद रखना, कठोर वाली जो चीजें हैं उसको कह रहे हैं हम लोग। फिर अब वो कह रहा है कि जब भी आप आगे देखेंगे तो हमारी पृथ्वी पर दो तरह का फोर्स लगता है। एक फोर्स जो बाहर से लगता है, लाइक तेज आंधी तूफान आ रहा है, बारिश आ रही है, सनलाइट आ रहा है, तो बारिश आती है तो वो चट्टान जो है पानी चला जाता है उसमें, चट्टान कमजोर होने लगती है। धूप लगने के बाद चट्टान गर्म होकर टूटने लगती है। तो ये फोर्स बाहर से लग रहा है बेटा, बाहर से लग रहा है, बाहर से लग रहा है, मतलब एक्सोजेनिक। ठीक है, तो ये नॉर्मली एक्सोजेनिक वर्ड यूज किया है उसने, एक्सोजेनिक। ठीक है, और यहां पर भी आप आओगे तो यहां बहिर्जात इन्होंने एक शब्द यूज किया है, जब भी आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। मतलब आप स्टार्टिंग में यदि आप लोग देखेंगे यहां पर तो उसमें करने वाले सभी कारकों के विषय में जानना आवश्यक है, और वो उसमें फिर धीरे धीरे आगे की स्थिति बताएगा। लेकिन उसमें एक जो शब्द आपको मिलेगा उसमें यह मिलेगा कि भैया बाहर वाला जो होगा वो होगा बाह्य, बाह्य जनित, और अंदर से जैसे लावा धका रहा है, अंदर की लावा की गर्मी जो है वो आपको बता रही है, तो वो अंतर्जात हो गया, मींस एंडोजेनिक हो गया। ठीक है, तो दो शब्द आपको मिलेंगे, बहिर्जात और अंतर्जात। तो फील कर पा रहे हैं, बहिर्जात मतलब बाहर, एक्सोजेनिक। तो मुझे एक बात बताओ, एक ज्वालामुखी निकला और अंदर से निकला भयंकर तेजी गति से, हवाई जहाज बन के सब लावा बाहर आ गया, विस्फोट हो गया, कौन सा फोर्स है वो? Endogenic, exogenic? अच्छा, जो इमेजिन नहीं कर पा रहा बेटा, लावा है ना, लावा पैर रख के बैठे हो आप उसके माउथ पे ऐसे, अब आपको दबाव लग रहा है, कहां से दबाव लग रहा है बताओ? पैर हटाया, बाहर निकला, एंडोजेनिक, फील it, समझ आ गई बात? और आप देख लो एंडोजेनिक फोर्स को समझना है तो ये वाला जो डायग्राम है ना, ये ये दिख रहा है, ये अंदर से ये सब लावा जो निकल रहा है, देख पा रहे हैं इसको, ये endogenic force, this is creating endogenic forces. ठीक है, इसके बाद में इधर आओगे आप तो ये लावा जो, अब ये सर मूवमेंट क्यों हो रहा है भाई? टेम्परेचर। अब पानी में जैसे गैस पे चूल्हे में आपने जो है पानी रखा, थोड़ी देर के बाद हीट के कारण वो पानी कैसे एकदम बिल्कुल उबलने लगता है, तो वो कन्वेक्शनल पैटर्न शुरू हो जाता है, मॉलिक्यूल्स में एनर्जी आ जाती है। तो ये वही सारी चीज, इसको हम कन्वेक्शन कह रहे हैं, ये हमारे लिए एंडोजेनिक फोर्स हो गया। एनसीईआरटी भी सोचेगी किसके हाथ लगे हैं, अब सब पढ़ेंगे अब ना। चलो ठीक है भैया, क्लियर हो गई बात। एंडोजेनिक एक्सोजेनिक दो वर्ड्स मिलेंगे, बाकी बेसिक जानकारी, ज्यादा परेशान मत होना।
अब इसके बाद में जैसे ही अब आप आगे जाओगे तो वो फिर आपसे दावा कहता है कि देखो बेटा ऐसा है कि पृथ्वी का जब अंदर आप जाते हो तो बहुत गहराई है, अब बहुत गहराई है तो खुद सोचो कोई जाना पॉसिबल है क्या, अंदर जाना पॉसिबल है क्या, पृथ्वी के अंदर जाना पॉसिबल है क्या, जल्दी बताओ, खुद सोचो कि आप जो है इतना अंदर जा पाओगे क्या पृथ्वी के? सर नहीं जा पाएंगे, कैसे जा पाएंगे? इसीलिए वो आपसे कह रहा है कि एक काम करो, जब अंदर नहीं जा पाओगे तो सबसे पहले आप ये तो पढ़ लो, क्योंकि मैं आपको दावा करने लगूं मान लो कि यार अर्थ के अंदर तो जो है, अर्थ के अंदर तो जो है क्रस्ट है, फिर मेंटल है, फिर कोर है, कोर में भी आउटर कोर लिक्विड है, तो आप यही कहोगे ना सर जी आप गए क्या अंदर? मैं कहूंगा नहीं गया, भरोसा कैसे हो रहा है, फिर पता कैसे लगेगा? इसलिए सबसे पहले एनसीईआरटी ने पहला चैप्टर में शुरुआत में दे दिया sources of information about interior. जी हाँ, मतलब सबसे पहले भूगर्भ की जानकारी के साधन, कैसे पता आपको अंदर, प्रूफ बता दो अर्थ के अंदर कैसे देखा आपने। तो सर यहां से प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछ सकता है, वो लिस्ट आज पढ़ेंगे हम कौन कौन से एविडेंसेस हैं अर्थ के इंटीरियर के। वो आपसे बोलेगा, वो आपसे ये पूछेगा कि अर्थ के इंटीरियर का जो एविडेंस है वो कितने एविडेंस हो सकते हैं, कुछ डायरेक्ट एविडेंस हो सकते हैं, कुछ इनडायरेक्ट एविडेंस हो सकते हैं। मतलब कैसे, अभी एक एग्जांपल लेते हैं। ज्वालामुखी से लावा निकल रहा है, लावा अंदर से निकल रहा है, जिसको आप देख सकते हो आंखों से, जिसको महसूस कर सकते हो कि हाँ ये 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 बाहर निकल रहा है ज्वालामुखी, ये क्या है, एक डायरेक्ट एविडेंस हो गया, ठीक है। बाहर लावा निकल रहा है, क्या डायरेक्ट एविडेंस हुआ इसमें, लावा ही तो निकल रहा है। अरे लावा को देख के आपने ये बता दिया कि सर पृथ्वी का अंदर का टेम्परेचर क्या है, ज्यादा है, तो पृथ्वी के अंदर का टेम्परेचर ज्यादा पता लग रहा है, वो लावा से पता लग रहा है, वो डायरेक्टली पता लग रहा है, सीधा दिख रहा है आपको। तो इसीलिए उसको हम लोग क्या कह रहे हैं कि प्रत्यक्ष स्रोत है वो हमारे लिए, डायरेक्ट सोर्स है सर हमारे लिए। तो इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखना कि जैसे तीसरे नंबर पे नीचे आओगे तो वोल्केनिक इरप्शन जो ज्वालामुखी है वो हमारे लिए ज्वालामुखी उद्गार प्रत्यक्ष जानकारी का एक अन्य स्रोत है कि जब भी कभी भी ज्वालामुखी उद्गार होगा तो आप एटलीस्ट बाहर आके प्रयोगशालाओं के लिए, लेबोरेटरी के लिए, वैज्ञानिकों के लिए कम से कम रिसर्च का साधन बन जाता है। डायरेक्ट उसको जो है रिसर्च कर सकते हैं लावा को आप, ठीक है, इसलिए डायरेक्ट सोर्स हो गया। ज्वालामुखी मैं पहला सोर्स मानता हूं। इसके पहले इन्होंने ना दो नाम और दिए हैं डायरेक्ट सोर्स में। एक तो गोल्ड माइन साउथ अफ्रीका में इन्होंने तीन से चार किलोमीटर तक गहराई तक पहुंच गए हैं। ये देख रहे हो, सोने के लालच में अंदर तक चला गया तीन से चार किलोमीटर तक इंसान। ट्यूबवेल बोरिंग कितना करते हैं, पांच सौ फीट, दो सौ फीट, छह सौ फीट, हजार फीट, बारह सौ, पंद्रह सौ फीट, तीन से चार किलोमीटर गहराई में चलेगा, सोना को लेके आ जाऊंगा मैं। तो गोल्ड माइन, वैसे आप लैपटॉप में पढ़ेंगे ना तो आपको शायद ये वर्ड्स भी दिख जाएंगे मेरे हाईलाइटेड, यदि लैपटॉप के थ्रू पढ़ रहे हैं, मोबाइल में हाई क्वालिटी पे आप देखोगे तो, पर खैर ठीक है। तो वो ये कह रहे हैं कि तीन से चार किलोमीटर तक देख रहे हैं, लेकिन इसके बाद जब आप जाते हो तो पॉसिबल, पॉसिबल नहीं है, चार किलोमीटर के बाद जा नहीं पा रहा है इंसान। क्यों पॉसिबल नहीं है? As it is very hot, काफी ज्यादा गर्म है सर, बहुत ज्यादा गर्म है। तो गर्म है मतलब डायरेक्ट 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 अपने लिए एविडेंस हो गया कि ये बताना चाह रहा है कि भैया जब दक्षिण अफ्रीका के सोने के खाने में तीन से चार किलोमीटर तक गहरी है, इससे अधिक गहराई में जा पाना असंभव है क्योंकि उतनी गहराई पर तापमान बहुत अधिक है, बहुत ज्यादा अधिक है। और सही बात है, जब ज्यादा अधिक होगा जब ज्यादा अधिक होगा तापमान तो सीधी सी कहानी है, एक तो भैया जा भी नहीं पा रहा हूं और प्रत्यक्ष स्रोत है कि अंदर जाता हूं तो टेम्परेचर बढ़ रहा है, देख लो आप। तो एक तो ज्वालामुखी के लावा से पता लग गया, डायरेक्ट लेबोरेटरी से आप उसको बढ़िया देख लोग चले जाएंगे, चेक कर सकते हैं कि अरे ये तो अंदर से आ रहा है गर्म है, ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है। अरे यार अब ये मत पूछो कि यहां और वहां में डिफरेंस क्या है, अब मैं तो पढ़ा रहा हूं ना, अब पढ़ लो। ये जरूर है कि जब भी जो भी क्लास लोगे गारंटीड नया मिलेगा, अब पढ़ लो आप, है ना, मतलब आप वो फिर मैं इन सब चीजों में आंसर देता रहूंगा आपको पहले, तो it's a request, आपको लगे तो नो डाउट आप चालीस पचास मिनट भी पढ़ लोगे, ये मेरी गारंटी है कि कुछ नया जरूर सीखोगे, ठीक है, तो टेंशन मत लो। तो डायरेक्ट सोर्स मैंने आपको दो बता दिए। तीसरा सोर्स कह रहा है दो कौन से, वोल्केनिक इरप्शन साउथ अफ्रीका का एक उदाहरण, सोने की खान वाला गोल्ड। एक कहता है डीप ओशियन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट हुआ है आर्कटिक ओशियन में, there is a place called Kola. अच्छा, अरे रशिया वाले बड़े तेज है भाई साहब, इन्होंने क्या करा कि आर्कटिक रीजन के आसपास वाला जो क्षेत्र था वहां अंदर तक कोला सुपर डीप होल बना लिया, ऐसा एक बड़ा सा होल बना लिया इन्होंने, और ज्यादा से ज्यादा कितना बन पाया, बारह किलोमीटर के आसपास बन पाया, इसके बाद नहीं जा पा रहा भाई। तो ये भी एक बहुत बड़ा, अब इतनी गहराई तक है तो आदमी जो है आ, कक्षा ग्यारहवीं से हम इसको आइडियली ले रहे हैं एनसीईआरटी को ना, फिर अपन आगे चलेंगे। तो ये देख रहे हो आप अंदर तक गया है भाई साहब ये। अब जब ये अंदर तक गया है तो इसको देख के समझ में आ रहा है, इससे क्या समझ में आया कि ये 12 किलोमीटर तक देख पाया, और इसके बाद आप ये कह सकते हो कि इसके बाद जाना थोड़ा सा मुश्किल है, टेम्परेचर को लेकर भी है, और काफी जो भी एनालिसिस कर पाए थे टेम्परेचर को लेकर वो सब यहीं पर हो पाया। तो इन्होंने एक ड्रिलिंग करके भी कुछ एविडेंसेस निकालने की कोशिश की। तो डायरेक्ट वर्ड समझ आ गया ना, why we are using the direct word. हालांकि मैंने बाद में एक समरी टाइप भी आपके लिए दे दी कि कभी दिक्कत हो कि rocks from the mining area और वोल्केनिक इरप्शन ये डायरेक्ट सोर्सेस की कैटेगरी में हमने रख दी है, ठीक है। मतलब आखिरी में इसको पढ़ो और अपने को अभी तक का पूरा पैराग्राफ दिमाग में बैठ जाएगा। खैर, तो ये प्रत्यक्ष स्रोत समझ में आ गया। इधर देखो हिंदी में लिखा हुआ है कि भैया ये गहरे समुद्र में प्रवेधन परियोजना, डीप ओशियन ड्रिलिंग प्रोजेक्ट। अब ये प्रवेधन को भी कई बार नहीं समझ में आता, अच्छा मेरे को भी कभी कभी पास में से दिखता नहीं, थोड़ा दूर ऐसे करके देखना पड़ता है, ठीक है, थोड़ा ऑप्टिक्स है इसमें भी फिजिक्स का, खैर ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया। आज तक का सबसे गहरा प्रवेधन ड्रिल जो है वो हुआ है कोला में, बारह किलोमीटर गहराई तक किया गया। परियोजना बहुत सी अन्य गहरी खुदाई परियोजनाओं के अंतर्गत विभिन्न गहराई से प्राप्त पदार्थों के विश्लेषण से हमें आंतरिक संरचना के संबंधित असाधारण जानकारी प्राप्त हुई। मतलब हमने बहुत सारे ये ड्रिलिंग करे, ऐसे बहुत सारे रॉक्स मिले और वहां पर हमें बहुत सारी जानकारी ऐसी देखने को मिली। It means that they are the direct sources, प्रत्यक्ष स्रोत हैं। ठीक है भैया, आगे बढ़े। Now coming to the next part, indirect sources. अब हमने जो है डायरेक्ट सोर्स नहीं देखा, इनडायरेक्ट है, तो कौन सा इनडायरेक्ट है देखो जरा, चेक तो करो कि भैया जो है डायरेक्ट तो समझ आ गया, अब इनडायरेक्ट कैसे? तो इनडायरेक्ट का मतलब समझो पहले कि जिससे आपका डायरेक्ट कनेक्शन ना हो। उदाहरण के तौर पे जैसे आप अंदर जितना जा रहे हो पृथ्वी के, तो एक बात क्या ऑब्जर्व करी कि टेम्परेचर भी बढ़ता जा रहा है और प्रेशर भी बढ़ता जा रहा है। तो अंदर जाके किसी ने प्रेशर देखा क्या? नहीं, बट ये एक ऑब्जर्वेशंस किए हैं, इसलिए डायरेक्ट इस कैटेगरी में नहीं रखते हम लोग। तो इसमें लिखा हुआ है कि हमने माइनिंग एक्टिविटी कई करी है, कई बार माइनिंग जो एक्टिविटी करते हैं हम, खान वगैरह जब हम देखते हैं या खनन प्रक्रिया जो होती है, तो खनन प्रक्रिया से हमें समझ आ जाता है कि यार जितना अंदर जाते हैं उतना टेम्परेचर भी बढ़ रहा है, ये डायरेक्ट मतलब एक तरह से आप कह सकते हो, और उसके बाद में प्रेशर भी आपको देखने को मिलता है। कुछ देर तक तो आपको लगेगा अरे ये तो डायरेक्ट सोर्स है, बट इसका अब अंदाजा लगा रहे हैं हम अंदर तक, अंदाजा लगा रहे हैं अंदर तक की गहराइयों का, और जब अंदाजा लगा लेते हैं तो वो डायरेक्ट सोर्स में नहीं आता, वो इनडायरेक्ट सोर्स में आएगा, अप्रत्यक्ष में आएगा, ठीक है। So increasing distance from the surface towards the interior and the deeper depth, density of material is also increases with the depth. This is the important line. जितना आप अंदर जाओगे उतना घनत्व बढ़ेगा। दबाव व घनत्व में इस परिवर्तन की दर को आंका जा सकता है। कहने का मतलब सीधी सी बात है कि जितनी आपकी गहराई बढ़ेगी उसके साथ पदार्थ का घनत्व भी बढ़ता जाता है, मतलब उतना ही डेंस होता जाएगा। पहली चीज, ठीक है। तो पहले तो मटेरियल की डेंसिटी भी बढ़ रही है, अंदर घनत्व बढ़ रहा है, प्रेशर बढ़ रहा है, दबाव बढ़ रहा है। ये अब शुरू में लगेगा हमें कि अरे हमें तो पता लग रहा है ये बहुत प्रेशर है, लेकिन आप अंदर जाके गए क्या, देखा किसी ने? नहीं, अंदाजा लगा रहा, इनडायरेक्ट सोर्स, ठीक है, समझ आ रही है? क्यों बोर तो नहीं हो रहा हो? चलो आगे बढ़ते हैं। अब अब वो कह रहा है कि मीटियोर्स आ रहे हैं भाई साहब, मीटियोर्स, कि पृथ्वी की आंतरिक जानकारी का दूसरा प्रत्यक्ष स्रोत है उल्काएं। ये क्या है, उल्काएं क्या होती है? ये बाहर से आने वाला, ये पृथ्वी पे जब आएगा तो इससे कैसे पता लगा? कुछ नहीं है यार, अब ये जो मटेरियल, ये जो उल्का जिससे बना हुआ है, ये भी तो किसी ना किसी प्लैनेट का पार्ट है। लाइक मान लो मार्स का हिस्सा है, जुपिटर का हिस्सा है। अब इससे पता लगता है ये जिस मटेरियल से बना है, हम अंदाजा लगा लेते हैं कि जब ये इन मटेरियल से बना होगा इतनी कठोर, तो हमारी भी पृथ्वी में कठोरता है, तो जिन खनिजों से ये बना है वैसे हमारी खनिज भी होंगे, तो हम अंदाजा लगा लेते हैं कि ये भी तो किसी प्लैनेट का है और हमारा अर्थ भी प्लैनेट है, वो इससे बने होंगे तो हम भी इससे बने होंगे। पर एक्चुअल में जाके किसी ने देखा क्या? नहीं, तो वो इसलिए इनडायरेक्ट की कहानी बन गई। तो मतलब ये देखना क्या लिखा है उसने कि however it may be noted that the material that becomes available for analysis from meteors is not from the interior of the earth. जो मीटियोर को चेक कर रहे हो आप, जो मटेरियल, वो क्या पृथ्वी के अंदर का है सीधा? कि मतलब जो पृथ्वी की आंतरिक संरचना के भाग से प्राप्त होते हैं वो बिल्कुल एकदम उसी के हैं क्या? नहीं है, तो डायरेक्ट तो नहीं है। लेकिन फिर भी हम ये कहते हैं कि कुछ सिमिलैरिटीज हमें ऐसी दिखाई देती हैं जो कि उसमें भी होती हैं और जो अर्थ में भी होती हैं, इसलिए इसको हम लोग, ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत है? बिल्कुल। तो इस बात को आपको ऑब्जर्व करना है कि ध्यान रहे कि जब भी वो आपसे बात करेगा कि मीटियोर्स, तो आपको मालूम है आप कंपैरिजन कर रहे हो, तो वो इनडायरेक्टली किसमें आ जाएगा? इनडायरेक्ट सोर्स में आएगा, ठीक है। तो यहां पर अभी हम लोगों ने देख लिया कि टेम्परेचर, प्रेशर और साथ ही साथ यदि हम लोग देखें डेंसिटी, ये सब बढ़ रही होती हैं, तो ये हमारे लिए एक तरह से इनडायरेक्ट सोर्स है। लेकिन लावा वगैरह को जब आप निरीक्षण कर रहे होते हो, वॉल्केनो को जब आप देख रहे होते हो, तो वो डायरेक्ट है। अब एक चीज और है इसमें indirect source, that is magnetic field, ठीक है, और सिस्मिक एक्टिविटी, दो चीजें लिखी हुई है। सिस्मिक एक्टिविटी मैं क्लियरली आपको बता देता हूं, मैं आपको अर्थ के इंटीरियर पढ़ाने के बाद ही पढ़ाऊंगा, भले वो एनसीईआरटी में अभी दिया हुआ आगे, जब तक अर्थ का इंटीरियर नहीं आएगा समझे वो नहीं आएगा। लेकिन हाँ, मैग्नेटिक फील्ड क्या कहना चाह रहा है वो, या आप कह सकते हो कि ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो क्या कहना चाह रहा है, ग्रेविटी एनोमली करके एक वर्ड यूज हुआ है इस पैराग्राफ में, वो क्या कहना चाह रहा है इस चीज को, ठीक है। दूसरी चीज, या गुरुत्वीय विसंगति जिसको हम कहते हैं। सबसे पहले तो एनोमली को समझो कि एनोमली क्या होता है, ठीक है। पहली बार आप समझिए कि एनोमली शब्द क्या होता है, विसंगति क्या है। तो आप हमेशा समझना एनोमली का मतलब अभी आप ये समझ लो कि जो चीज होनी चाहिए लेकिन नहीं हो रही है, विसंगति, जो चीज हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो चीज नहीं है। हमें क्या लगता है गुरुत्वीय बल हर जगह एक जैसा होना चाहिए, लेकिन नहीं है। अब इसको कैसे समझेंगे हम लोग, इधर ध्यान देना। सपोज मान लेते हैं आप अर्थ का जब फॉर एग्जाम्पल इक्वेटर वाला जो क्षेत्र है, ये पृथ्वी का जो क्षेत्र है, इसका डिस्टेंस देखते हैं तो 12,756 दिखाई देता है किलोमीटर, और पोल का आप देखते हैं तो 12,714 दिखता है। मतलब ये डिस्टेंस में वेरिएशन के कारण पृथ्वी एकदम सर्कल तो है नहीं, सर्कल होती तो ये और ये दूरी बिल्कुल एक जैसी होती, होती कि नहीं होती। इसलिए हम मानते हैं कि अर्थ कुछ इस तरह से जियोइड शेप में। अब आप देखना कि सेंटर से आप देखोगे तो इक्वेटर वाला इस पॉइंट की दूरी ए और इस पॉइंट की दूरी बी, कौन सा पास में है सेंटर से, बताओ। सेंटर से कौन सी दूरी पास में है, ए वाली पास में है कि बी वाली पास में है, बताओ जल्दी बताना। ए वाली पास में है कि बी वाली पास में है? बी वाली पास में है, ठीक है। और यदि हम ये मान के चल रहे हैं, देखो एनसीईआरटी क्या कहता है, ध्यान से सुनना, कि जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, जो गुरुत्वीय बल है, is not same, बराबर नहीं है पूरी पृथ्वी पर, ठीक है। ये ग्रेटर है नियर पोल्स, ध्रुवों पर ज्यादा है, ध्रुवों पर अधिक है, ध्रुवों पर अधिक है। ध्रुवों पर अधिक क्यों है? क्योंकि यदि हम यहां से मान रहे हैं कि यहां से ग्रेविटी लग रही है, तो जो चीज पास में रहेगी वो ज्यादा खींचेगा अपने पास, ज्यादा बल लगेगा, तो ग्रेविटी यहां पे ज्यादा हो गई। इक्वेटर दूर है, बहुत दूर है, तो देखो it is greater near poles and less the less at the equator, मतलब भूमध्य रेखा पर कम होता है, तो ये ग्रेविटी जो है आपको यहां पर कम दिखाई दे रही है, ये दूरी ज्यादा है, जितना दूर हो जाएगा असर कम हो जाएगा। जीवन में भी तो ये देखते हो आप, जितना दूर हो जाता है तो असर कम हो जाता है। इसलिए मैं लाइव पढ़ाता हूं आपको, जी हाँ, कि आप पढ़ाई का असर कम ना हो आपके जीवन, वो पास रहेगा तो असर ज्यादा रहेगा। तो ये देखो असर ज्यादा है। तो अब इससे क्या पता लगता है? इससे यह पता लगता है कि हमारी पृथ्वी में यदि सारी चीज सेम होती अंदर तो क्या ग्रेविटी की वैल्यू भी फिर सेम हो जानी थी? पर जब ग्रेविटी अलग अलग है इसका मतलब पृथ्वी में इंटीरियर में भी बदलाव है। हमारी पृथ्वी अंदर एक जैसी नहीं है, उसमें बदलाव है। तो क्योंकि जब बदलाव होगा, किसी भी वस्तु के मास में बदलाव होगा, तो ग्रेविटी में बदलाव आपको देखने को मिलेगा। कहने का मतलब यह हो गया कि अब वो कह रहा है this is because of distance from the centre of equator, distance from the centre of equator. पृथ्वी के केंद्र से दूरी के कारण गुरुत्वीय बल ध्रुवों पर अधिक और भूमध्य रेखा पर कम होता है। गुरुत्व का मान पदार्थ के द्रव्यमान के अनुसार भी बदलता है। कितनी बढ़िया लाइन लिखी हुई है कि आप नॉर्मली आप देखोगे the even the uneven distribution of mass of material within the earth influence this value, कि जो अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है, मतलब सीधी कहानी है, यदि हर जगह ग्रेविटी बराबर होती तो मेरी पृथ्वी का मटेरियल सब एक जैसा होता, बट ग्रेविटी बदल रही है, जिसके कारण हम ये कह सकते हैं कि पृथ्वी के अंदर कोई भी चीज एक जैसी नहीं है। ये एक स्रोत है, ये भी तो इंफॉर्मेशन है कि यार पृथ्वी सेम नहीं है, पृथ्वी एक जैसी नहीं है। ठीक है, समझ आई बात? तो ग्रेविटी कहां ज्यादा होगी, फील it, शब्दों को फील करो, ग्रेविटी कहां ज्यादा होगी? सब लोगों से आंसर चाहिए मुझे, जितने बैठे हो। ग्रेविटी जो है कहां पर सबसे ज्यादा होगी? तो ग्रेविटी सबसे ज्यादा जो होने वाली है वो होने वाली है पोल्स पर, और कम कहां होगी? इक्वेटर पर। दूर हो गया ना दूरी सेंटर से, तो क्या दोनों जगह सेम हो गई क्या? नहीं, अलग अलग हो गई। इसका मतलब क्या हुआ कि अंदर की वस्तुएं भी अलग अलग चीजों से बनी, अलग अलग द्रव्यमान मास वाली है। तो मतलब ये इंफॉर्मेशन हमें ग्रेविटी से मिल गई। और ये जो चीज अपने को मिलनी चाहिए इसी को हम कहते हैं ग्रेविटी एनोमली, कि मतलब रीडिंग्स जब डिफर करती हैं ये फ्रॉम the expected values, जो चाह रहा था कि यार हो सकता है पृथ्वी गोल है तो सब जगह ग्रेविटी होनी थी, ऐसा मैंने चाहा, पर पता क्या लगा, अरे बदलाव है यार इसमें तो। तो ये जो चेंज है this is known as anomaly, ये विसंगति है। समझ आ गई बात कि जैसा होना चाहिए था वैसा नहीं है, तो इस चीज को हमें ध्यान रखना। तो देखो ना इसमें क्या लिखा कि जब हम देखते हैं कि अलग अलग स्थानों पर गुरुत्वाकर्षण की भिन्नता देखने को मिलती है और इस भिन्नता को गुरुत्वीय जो बदलाव है उसको हम लोग कह रहे हैं। तो इसलिए आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखना कि जब आप इनडायरेक्ट सोर्स पढ़ रहे होते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड जो अपनी जो ग्रेविटी जो है गुरुत्वीय बल है, इसमें अलग अलग जगह पे अलग अलग गुरुत्वीय बल होना यह दर्शाता है कि अर्थ के अंदर भी बड़े वेरिएशन होंगे, एक जैसी नहीं होगी अर्थ, एक जैसी होती तो ग्रेविटी की वैल्यू भी एक जैसी लगती। सिंपल, इससे ज्यादा नहीं जाना है, बिल्कुल ज्यादा आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है। अब आप मुझे बताइए कि ये लाइन अपने को समझ आ रही कि नहीं। Rate of change of temperature and pressure, pressure और तापमान का बदलाव एक इनडायरेक्ट सोर्स है, मीटियोर्स आया एक इनडायरेक्ट सोर्स है, ग्रेविटेशन ग्रेविटी एनोमली वगैरह जितनी भी है सब एक इनडायरेक्ट सोर्स है। ठीक है, आई बात समझ में। और इधर आप लोग देखोगे इसमें तो डायरेक्ट सोर्स में रॉक्स और वोल्केनिक इरप्शन। अब आप जरा बाद में ये रिकॉर्डेड लेक्चर भी देख रहे होंगे तो एक कॉपी ब्लैंक पेज में जरा लिखो, आप लोग सब लिखो ब्लैंक पेज में, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट को अलग अलग करो जरा, आधा मिनट का समय है आपके पास, भले ही रिकॉर्डेड देख रहे हो आप, लिखो जरा जल्दी से।
और लिख लो तो डन करना। देखो यहां नहीं सुनोगे तो मतलब फिर मुझे मत कहना कि सर पेपर कठिन है। लिखो जल्दी से। और लाइक तो किया नहीं है आप लोगों ने, बताओ पढ़ रहे हो तुम हैं। तो अपना अब एक काम बढ़िया से हो गया कि जो है सोर्सेज हमें पता कैसे लग गए, आज अपने को पता लग गया। मतलब अब अपन अर्थ का इंटीरियर पढ़ेंगे, स्ट्रक्चर ऑफ इंटीरियर जब पढ़ने बैठेंगे तो अपने को क्लियरली रह, पता रहेगा कि भाई ये हमें बेसिक ज्ञान है, इसके बाद ही हम अर्थ का इंटीरियर पढ़ने बैठे, ठीक है। दूसरी बात, जब भी आप एनसीईआरटी, छोटी वाली एनसीईआरटीज में जाते हैं तो इन्होंने डायरेक्टली बस शुरुआत में लिखा है the solid portion of earth, मतलब छठवीं में जाएंगे, we live in the the solid portion. कितना बेसिक समझाया, गजब की बात लिखी हुई है। जो भी सॉलिड चीज है आपके अर्थ पे जिस पे आप रहते हो वो लिथोस्फीयर है। बढ़िया, ऊपर की कहानी है, अंदर नहीं गया है, कितनी बढ़िया लाइन लिखी हुई है। फिर एटमॉस्फेयर हाइड्रोस्फीयर है, मत पढ़ो, आगे जब आएगा दोबारा समझा दूंगा मैं। तो जिस पे रॉक्स होते हैं उसको हम लोग कह रहे हैं। अब रॉक किससे बने हुए हैं, तो हमें मालूम है रॉक से जो जमीन वाले जो हिस्से हैं जहां हम लोग रह रहे हैं उसको वो कॉन्टिनेंट वर्ड भी यूज कर रहा है। तो दो मेन डिवीजन है, लिथोस्फीयर लार्ज लैंडमास को हम कॉन्टिनेंट कहते हैं, और जो वाटर बॉडीज वाला हिस्सा है उसको हम ओशियन बेसिन कहते हैं। ओशियन बेसिन का मतलब जहां पे समुद्र रखे हुए हैं, समुद्र रखे हुए हैं जिसपे, तो समुद्र भी हवा में तो उड़ नहीं रहा, तो उसको जनरली हम ये कह रहे हैं, ठीक है। तो इस बात को थोड़ा सा जो है ध्यान रखना। अब elevation of land is measured from the level of sea which is taken as zero. देखो कितनी बढ़िया बात है कि जो एलिवेशन होता है, कि, कि, कोई कितनी ज्यादा ऊंचाई की चीज है वो कैसे पता लगेगा, तो सी लेवल से लिया जाता है, हमें समुद्र का जो लेवल होता है उससे लेते हैं, ठीक है। तो वो अब हर कंट्री का अपना एक होता है, जैसे हमारा मुंबई हाई वगैरह के वहां से हम लोग लेते हैं, तो उन्होंने ये शब्द को बोला गया है, ठीक है। ऐसे ही हिंदी मीडियम में भी आप लोग देख सकते हैं कि उसमें सीधा लिखा हुआ है कि छठवीं वाली उसमें कि पृथ्वी का जो ठोस भाग है जिस पर हम लोग रहते हैं वो भूमंडल कहलाता है। लिथोस्फीयर को हम लोग क्या कह सकते हैं, भूमंडल कह सकते हैं। और उसमें भी जब आप देखोगे तो महाद्वीप को हम किसमें कह रहे हैं, जो बड़े स्थल वाले भाग हैं, स्थल वाले भाग हैं उनको हम महाद्वीप कहते हैं। जमीन वाले भाग, ये जमीन, ये मैं लैंड मास पर कह रहा हूं। और जितने भी महासागरीय बेसिन है वो उनको भी हम लोग मतलब एक तरह से आप कह सकते हो जिसपे महासागर रह रहा है या समुद्र का पानी जिसपे स्थित है, उनके लिए हम लोग क्या कह रहे हैं, जो महा जो बड़े जलाशय है उनको हम महासागरीय बेसिन के नाम से जानते हैं। तो लिथोस्फीयर पे प्रैक्टिकली आपको पर्वत वाले क्षेत्र मतलब कॉन्टिनेंट भी दिखेंगे और समुद्र वाला हिस्सा ओशनिक वाला भी हिस्सा दिखाई देगा। तो ये सब लिथोस्फीयर में आपको देखने को मिलेगा। अब आगे की एनसीईआरटी में सीधा इन्होंने इंटीरियर ऑफ अर्थ के बारे में बात करने लगे हैं, ठीक है। होप कि यहां तक मेरी बात आपको समझ में आ गई। तो अभी हम लोगों ने जो डिस्कस किया है वो डायरेक्ट सोर्सेज और इनडायरेक्ट सोर्सेज क्या होते हैं वो उम्मीद कर रहा हूं कि आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत? चलो अब अपन बात करेंगे कि हमारे अर्थ का इंटीरियर क्या कहता है, ठीक है। बोर तो नहीं हो गए हो?
ठीक, अब अर्थ के इंटीरियर की सीधी कहानी है, ये थ्योरीज में थोड़ी देर से आपको पढ़ा दूंगा, पर बेसिक कहानी मैं आपको बस समझाना चाहता हूं इसमें। देखो पहले आप देखो इसने क्या लिखा है, अपर मोस्ट जो है बाहर का हिस्सा उसको हम क्रस्ट कह रहे हैं और वो थिनर है और ये है वो है, वो मैं आप समझा रहा हूँ। पहले मैं क्रस्ट को समझा देता हूँ। देखो इन्होंने NCERT में बहुत सिंपल तरीके से बताया है कि सबसे पहले तीन लेयर आप लोग पढ़ लो, ठीक है। क्या पढ़ लो, तीन लेयर पढ़ लो। तीन लेयर पढ़ने के बाद इसमें इन्होंने कहा कि 34 किलोमीटर तक लेट से सपोज पहली वाली जो लेयर है वो क्या है, क्रस्ट है, दूसरी वाली जो है वो मेंटल है और तीसरी वाली जो है वो कोर है, ठीक है, ठीक है, क्रस्ट मेंटल कोर। अब ये 2900 तक मेंटल है और 6371 तक आपका कोर है। देखो पहली हेडिंग क्रस्ट, ये क्रस्ट हो गया, दूसरी हेडिंग मेंटल, ये मेंटल हो गया, तीसरी हेडिंग जो है वो कोर, कोर बना ली। 2900 किलोमीटर लिखा हुआ है, उसके बियॉन्ड जब आप आगे जाओगे तो आपको ये कोर दिखाई देगा, ठीक है। दूसरी बात, हिंदी मीडियम क्रस्ट को भूपर्पटी कह रहे हैं, मेंटल को मेंटल लिखा हुआ है लेकिन आप इसको भूप्रवार भी कह सकते हो, और तीसरा क्रोड वर्ड यूज किया है, ठीक है। सबसे पहली चीज ध्यान रखना है बेसिक। अब वो क्या कह रहा है कि क्रस्ट में काम करते हैं अपन। अब मैं है ना इनको मिटा दे रहा हूं, मैं इसको पहले एक्सप्लेन करता हूं ऊपर वाले को, क्रस्ट वाले को। अब वो ये कह रहा है, ध्यान से सुनना, कि जब भी, और मैं तो छोड़ो इसको, आप तो अपनी बुद्धि लगाओ कि जमीन पे जहां रहते हैं हम उसको कॉन्टिनेंट कहते हैं, है ना, और जो अभी हमने पढ़ा समुद्र वाला हिस्सा उसको क्या कह रहे हैं, ओशियन वाला हिस्सा। तो आप खुद सोचो कि जहां पर्वत वगैरह है जमीन पे, उसकी मोटाई कॉन्टिनेंट वाली उसकी क्या होगी, ज्यादा होगी, और जहां समुद्र होंगे उतना पानी जितना भरा हुआ है उसको तो घटाना पड़ेगा आपको, तो समुद्र का रॉक जो होगा वो क्या होगा, कम रहेगा, थिकनेस कम रहेगी। ये तो हम बचपन से देखते आए हैं। खुद सोचो ना आप कि जैसे मान लीजिए उदाहरण के तौर पे हाइट ज्यादा है, बहुत ज्यादा, अब ये यहां पर इन्होंने बताया हुआ है कि ये पर्वतों को जब आप देखोगे तो ऊंचाई कितनी ज्यादा होगी और समुद्रों में आप ये थिकनेस कम हो जाएगी। तो इसमें बहुत क्लियरली इन्होंने लिखा हुआ है, देखो आउटर मोस्ट जो सॉलिड पार्ट है, आउटर मोस्ट जो सॉलिड पार्ट है उसको हमने क्रस्ट बोल दिया है। फिर सेकंड लाइन थिकनेस पे आ गया, वो क्या बोल रहा है कि oceanic crust is thinner, oceanic crust, oceanic crust, ocean का जो क्रस्ट है वो थिनर है, थिन मतलब बिल्कुल ऐसा ये दिखाई दे रहा है आपको, थिनर है। और उसके साथ साथ मतलब कंपैरिजन करोगे तो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट, हिंदी मीडियम ये चीज को ध्यान रखना कि भूपर्पटी की मोटाई महाद्वीपों और महासागरों के नीचे अलग अलग देखने को मिलेगी। महासागरों में भूपर्पटी की मोटाई महाद्वीपों की तुलना में कम है, महासागर की जो है वो कम है, महाद्वीप की ज्यादा है। स्टार्टिंग की लाइन में वो ये कह रहा है, ठीक है, मतलब वो ये कह रहा चाह रहा है कि ओशियन की मीन थिकनेस लगभग पांच किलोमीटर ही रह जाती है, ये पांच किलोमीटर ही है और ये करीब करीब तीस किलोमीटर के आसपास जो है आप लोग देख सकते हो, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई समस्या यहां तक किसी को?
फिर एक चीज और बोल रहा है वो, अब मुझे एक बात बताओ आप आराम से, एक पेड़ लगा हुआ है धरती पे, अर्थ रोटेट कर रही, वो पेड़ बाहर क्यों नहीं निकल जा रहा है यार? तो आप कहेंगे सर जी एक तो ग्रेविटी का बल भी है और पेड़ को संभाले किसने हुआ है? रूट्स ने, जड़ों ने। अब एक पेड़ को संभालने के लिए इतनी जड़ें लग रही हैं, आप इमेजिन करो आठ आठ किलोमीटर ऊपर एक पर्वत लगे हुए हैं अर्थ पे, हिमालय को देखने जाओ कितना ऊंचा है, तो ऐसा नहीं लगता आपको कि वो अर्थ पे सिर्फ ऐसा रखा हुआ है? नहीं सर, ऐसे रखा होता तो कहीं भी निकल जाता वो, तो डेफिनेटली उसकी रूट्स भी होंगी अंदर, जड़ें भी होंगी। तो यहां पर आप देखो कितनी बढ़िया चीज लिखी हुई है, इस डायग्राम को देखना, ये जो ऊंचे वाले क्षेत्र दिखाई दे रहे हैं आपको, उतना गहराई भी दिखाई दे रही है नीचे, मतलब कितनी गजब की लाइन लिखी हुई है, ध्यान से सुनना। द कॉन्टिनेंट क्रस्ट थिकर तो है, लेकिन ज्यादा कहां है? In the areas of major mountain system, जहां पर्वत होंगे वहां ज्यादा थिकनेस होगी सर, इस बात को आपको ध्यान रखना है। मतलब ये बात ऑब्जर्व करें आप अच्छे से कि महासागरों के नीचे ये तो सब ठीक है, मुख्य पर्वतीय श्रृंखलाओं के क्षेत्र में यह मोटाई और भी अधिक है, और भी अधिक है भैया। मतलब कॉन्टिनेंट जब है वो तो थिकनेस मालूम है, लेकिन उसमें भी जहां माउंटेन्स है वहां ज्यादा दिखाई दी। बहुत बेसिक चीज है, छोटी चीजें याद रखना। इसका उदाहरण आप हिमालय पर्वत में नीचे देखोगे तो करीब करीब देखो सत्तर किलोमीटर, भाई साहब सेवेंटी किलोमीटर हिमालय के क्षेत्र में अंदर गहराई में कितनी गहराई से, तभी आप सोचो ना इतना बड़ा पर्वत सिस्टम को संभाला हुआ है, इट्स लाइक कि एक रूट सिस्टम बना हुआ है। ठीक है, इस बात को थोड़ा सा याद रखना, इंपॉर्टेंट चीज है ये। तो क्रस्ट की थिकनेस वगैरह आपको आई थिंक समझ में आ गई होगी। जी हाँ, ओके। अब इसके बाद में एक चीज और थोड़ा सा याद रखना कि इसमें इन्होंने थोड़ा सा वेरिएशन लिया हुआ है, हेवियर रॉक जो है वो याद रखना ओशियन का है, यहां थोड़ा सा एक ऊपर नीचे हुआ है फैक्ट एनसीईआरटी का, बट थोड़ा ध्यान रखना है, ठीक है। हेवियर रॉक जो होता है वो ओशियन का रखेंगे हम। डन। क्रस्ट तक कोई प्रॉब्लम किसी को? तो क्रस्ट में क्या सीखा आपने, थिकनेस किसकी ज्यादा होगी जल्दी बताओ, किसकी ज्यादा होगी? कॉन्टिनेंट की। और कॉन्टिनेंट में भी specially plateau areas, plain areas, mountain कहां पर, तो वो ज्यादातर आपको कहां दिखाई देगी? कॉन्टिनेंटल वाले पार्ट। ठीक है, समझ आ गई बात यहां तक? माउंटेन्स वाले जो क्षेत्र होंगे उसमें, क्योंकि उतनी गहराई नीचे तक, ओशन का कंपेरेटिवली कम होगा। ठीक, अब भैया इसके बाद मेंटल में कल ही पढ़ा पाऊंगा आपको, क्योंकि वो आधा ही अधूरा हो पाएगा। तो नेक्स्ट मेंटल जो है वो हम आगे पढ़ेंगे कल की क्लास में, कल साढ़े आठ बजे लाइव रहेगी। ठीक है, so thank you so much. मैं वीडियो अभी एंड करूंगा, आप कमेंट ज़रूर करके बताना, मैं अभी लाइव चैट नहीं पढ़ पा रहा हूँ, बहुत सारी चैट है, कमेंट ज़रूर करके बताना कैसा लगा सेशन, कैसा रहा अनुभव। हिंदी मीडियम का भी ध्यान रखा गया है, इंग्लिश का भी ध्यान रखा गया है, डायग्राम एक्स्ट्रा जहाँ ज़रूरत है वो भी ध्यान। तो आज हमने सोर्सेस बढ़े, और यार शेयर करो ये चीज़ें, आप जितना शेयर कर सकते हो, क्योंकि एक ही उद्देश्य है काम का एक्चुअल सही कंटेंट सब तक पहुँचे यार, है ना। मतलब जो नहीं पढ़ पा रहा है, जिनके तक नहीं पहुंच पा रही चीज़ें, वो पहुँचे। और मैं हमेशा कहता हूँ यूट्यूब से बेहतर एल्गोरिदम आप लोगों का, तो आप पहुंचाओगे चैनल को और जितना बड़ा हमारा बनेगा और मुझे और ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा काम करने के लिए। खैर, तो ये सब चीज़ें हम लोग कल डिस्कस करने वाले हैं, सारे सब कुछ बताऊंगा मैं। और साथ ही साथ subscription जब भी आप लेंगे, कोड सबको मेरा पता है S G Y T one zero. Subscription लेने के बेनिफिट अपने अलग हैं, आप सारे सब्जेक्ट एक जगह एक्सेसिबल हो जाते हैं, एक पूरे कंटिन्यूस पैटर्न में आप अपना एक टाइम रूटीन में पूरा सिलेबस कवर कर पाते हो। तो जो लर्नर्स क्लास के या subscription लेना चाह रहे हैं, या जो एक साल है जिनके पास, या अभी एक समय है नेक्स्ट ईयर जिनको तैयारी करनी है, नेक्स्ट ईयर एग्जाम देना है, अब आपके पास ये वो टाइम है जब आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हो। अनअकैडमी का Annual Price Hike होने वाला है और इंडिया के जो बेस्ट एजुकेटर्स हैं उनसे आप पढ़ सकते हैं। ये कुछ आफ्टर डिस्काउंट इतना कुछ अमाउंट आपको दिखाई देगा, जी हाँ। और कोड आपको सबको मेरा जो है वो पता है S G Y T one zero, ठीक है। Thank you so much, धन्यवाद। कमेंट ज़रूर करना।